पहले तो होम आइसोलेशन बंद कर दिया, बोले कि हर पेशेंट को पांच दिन के लिए कॉरंटीन सेंटर जाना जरूरी होगा। फिर उनसे बात करके इस आदेश को जैसे तैसे वापस कराया, तो उसके बाद एक और आदेश दे दिया के इन सरकार के और से, कि हर विक्ति को कॉरंटीन सेंटर जाना जरूरी होगा पॉजटिव पाये जाने पर, भले ही उसको बाद में हुमा इसोलेशन में रहने की इजाज़त दे दी जाए, अब 100 डिग्री, 102 डिग्री, 103 डिग्री अगर किसी को बुखार है, वो पहले कॉरंटीन सेंटर जाएगा य जो कॉरोना उसको भी हम कहते थे, जाओ भई पहले कॉरंटीन सेंटर जाओ, इस से लोग बहुत दुखी थे, तो इसके लिए भी हमने केंद सरकार से निविदन किया था, हमें खुशी है कि केंद सरकार ने हमारी बात मान ली, अब फिर से दिल्ली में वही सिस्टम लागू हो गया, कि अगर आपको कॉरोना पॉजटिफ पाया जाता है, तो आप अपने घर पे रहिए, वहीं आपकी स््क्रेणिंग हो जाएगी, और दिल्डी सरकार की मेडिकल टीम आपके घर पे आके आपके घर की स्थिती देखेगी, आपके श्रीर की स्तिती देखेगी, अगर नहीं है अगर कोई और oxygen अगरा की problem नहीं है तो आपको वहीं घर पे ही रहने की अजाज़त दे देगी और अगर hospital जाने की ज़रूत है तो hospital भी आपको फिर जाने के लिए कहेगी तो ये जो विवस्था बीच में लागू हुई तीन-चार दिन के लिए अब ये खत्म हो गई ह है वापस home isolation में रहने के लिए अगर आप home isolation में रहने के लिए eligible हैं तो आप corona positive होने के बाद भी home isolation में रह सकते हैं line में लगने की ज़रूत नहीं है आपको जो बीच में system लागू हुआ था अंतमे में कहना चाहता हूं कि home isolation एक बहुत शांदार व्यवस्था है जो दिल्ली में सारे देश में सबसे शांदार तरीके से चलिए और करीब 30,000 patients इससे ट्शीक हुए तो जो व्यवस्था अच्छे तरह के से काम कर रही हो जो शांदार तरीके से चल रही हो उसको हमें आ मैं भी हमारी बात मान ली और आज SDMA की meeting में पैसला लेके उस order में मैं और इसके सुना देता हूं उसमें लिख दिया गया है कि जिन लोगों के जो हमारे test centers हैं वहां test हो रहे हैं उनकी screening तो वही हो जाएगी जो rapid test होते हैं और बाकी लोगों के लिए order में लिख दिया गया है कि the patient shall be allowed home isolation if as per assessment of home isolation team sent by district surveillance officer the patient if the patient is mild ya pre-symptomatic asymptomatic unless he or she is having comorbid condition and has a residence of two rooms or a separate room and a separate toilet for the patient he will be allowed for home isolation मतलब अगर आपका दो कमरे का घर है या आपके घर में आपके लिए separate कमरा है और separate toilet available है तो फिर आपको symptoms ना होने की स्थिती में घर में ही रहना है और home isolation ही Corona की सबसे के Ha IPılarसका यूआर और है में में धर है की स्थिती में।ने की स्थिती में जIGH रहा है था है sigu Perm